चलो बनाते हैं gems की HONEYCOMB DALGONA CANDY. तो मैंने ले लिया है दो पैकेट gems. तो आपको gems को इस तरीके से अच्छे से क्रश कर लेना है। अब आपको इस तरीके से तेल लगा लेना है। इसके ऊपर रख देना है बटर पेपर। और बटर पेपर के ऊपर भी अच्छे से तेल लगा लेना है। कुकी कटर में भी अच्छे से तेल लगा लेना है। अब आपको कढ़ाई में डाल देना है gems जो हमने क्रश करके रखा हुआ था। अब आपको gems को हल्का सा मेल्ट कर लेना है। जो आपके gems है वो बहुत ज़्यादा मेल्ट नहीं होंगे, इसलिए आपको इसमें दो चम्मच शक्कर डालना पड़ेगा ताकि इसकी जो dalgona candy है वो अच्छे से बनने लगे। अब आपको शक्कर को भी मेल्ट कर लेना है। आपको शक्कर को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, वरना शक्कर कड़वा टेस्ट करने लगेगी। और ये देखिए शक्कर मेल्ट हो चुकी है, इससे ज़्यादा आपको शक्कर को नहीं पकाना है। अब आपको इसमें डाल देना है एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर और बेकिंग पाउडर को अच्छे से मिक्स करके इसको जल्दी से बटर पेपर के ऊपर डाल देना है। कुकी कटर की हेल्प से आपको इसमें शेप बना देना है। अब आपको dalgona candy को अच्छे से ठंडा कर लेना है। और ये देखिए हमारी dalgona candy अच्छे से रेडी हो चुकी है। इसका टेस्ट मुझे अच्छा लगा तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं।